इन सबसे बढ़कर एक भीशन सामाजिक समस्या हम सबके सामने आई है लौ जिहाद अभी आप और हम देख रहे हैं कि किस प्रकार से बेटी तारा ने हिम्मत करके पूरे देश को जागरुप किया है पूरे देश में गर्बे के दौरान साड़े चार लाख हिंदू लड़कियां धर्मांतरित होती है और इस प्रकार से यह दिये निरंतरता बनी रहे तो मैं सोचती हूँ देश के जन सांखी की अनुपात में एक भीशन गर्बड पैदा हो जाएगी यह रोका जाना चाहिए इसलिए हम गर्बा आयोजिकों से आगरे करना चाहते हैं कि वो जिस किसी भी भाई को गर्बा पांडाल में प्रवेश दें उसका मत दाता परचे पत्र अवश चेक किया जाए कि जिसकी धर्म में आस्था नहीं है जो इस परंपरा विवस्था को मानता नहीं है वो सिर्फ नाचने के लिए इन आयोजिनों में शामिल ना हो यह अपेक्षा सभी गर्बा मंडलों से हमारी है समानता पर यह कोई प्रशन चिन नहीं है यदि उनके आस्था है तो उनका स्वागत है और इतनी आस्था है कि वो नो दिन साधना करते हैं डेड मेंने अभ्यास करते हैं तो वो उस धर्म को प्राणपरण से अंगिकार करें और गर्बा करें लव जहाद को कितना खतर्नाख मानती हैं अब कितना जो लव जहाद राष्ट के लिए बहुत घातक है और समय रहते इसका नियंतरित किया जाना भे नत्तान तावाशक हैं इसके लिए किया एक गुवल इसके लिए पक्ष दोनों ही दोशे हैं, यदि हर पक्ष अपनी नतिकता, इमानदारी पे कायम रहेगा तो इस प्रकार की गणित घटना है नहीं घट पाएंगे, कोई सून योजित शड्यंत्र से यदि इन अभियानों में शामिल होकर बदस्तूर बेटियों को भगाने का क् लगते हैं, तो ये उनकी भी तो बैमानी है, बेटियों की नादानी है कि वो बिना सोचे समझे, इस प्रकार शामिल हो जाएं, तो इस देश की ये तो राष्ट की एक बड़ी समस्या है, इसका समाधन संपूर्ण समाज को जागरु को कर डूढ़ना पड़ेगा, और मुझ आलमान सच्चा मुसलमान बन जाएं, तो किसी प्रकार की कोई परिशानी इस देश में हो नहीं सकते।